हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class 11 subject accountancy chapter accounts from incomplete records from the book of mister dk goel के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स करवाने जा रहा हूँ। आज हम स्टूडेंट्स इसके फोर्थ क्वेश्चन से शुरू करेंगे। मैंने इसके पहले तीन क्वेश्चन अपनी पिछली वीडियोस में आपको अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब चैनल पे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, शेयर और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अब इस क्वेश्चन को। इसमें सबसे पहले क्वेश्चन है, Tulsi started business on first April 2016 और उसकी कैपिटल कितनी थी विद कैपिटल ऑफ रुपीज साढ़े चार लाख। तो ये तो आपकी ओपनिंग कैपिटल आ गई। उसके बाद है थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 को the her position was as under, जिसमें कैश है, बिल रिसीवेबल है, स्टॉक है, लैंड है, फर्नीचर है, ये वैल्यूज़ के साथ, ठीक है जी। तो उसके बाद है she owed rupees forty five thousand to her friend, तो इसका मतलब ये लाइबिलिटी आ गई। पार्वती ऑन दैट डेट, अपने फ्रेंड पार्वती से उसने लोन लिया हुआ है। She withdrew eight thousand per month from for household expenses. Ascertain her profit and loss for the year ended 31 मार्च 2017। चलिए ठीक है जी। तो उसके बाद क्या है, इसके बाद हमें अब पहले स्टेटमेंट ऑफ अफेयर बनानी है ना स्टूडेंट्स, ठीक है जी। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर बनाने के बाद फिर हमें उसका प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो चलिए अब हम आप करते हैं इसका क्वेश्चन को। सबसे पहले तो ये हम बना लेंगे यहाँ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर। ये आएगा स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, ठीक है जी। ये आ जाएगा 31/3/17 को, और ब्रैकेट में लिख लीजिए क्लोजिंग, क्योंकि क्लोजिंग से रिलेटेड है। लायबिलिटीज ये आ गई, रुपीज़ आ गए, ठीक है जी। और ये हमारे एसेट्स हैं और ये रुपीज़ हैं। कैश कितना है, 99,000। बिल रिसीवेबल कितना है, 75,000 का। स्टॉक कितने का है, 48,000 का। लैंड एंड बिल्डिंग कितने की है, लैंड एंड बिल्डिंग है 1,60,000 की। फर्नीचर कितने का है, 50,000 का। लोन फ्रॉम पार्वती कितने का था, 45,000 का। तो अब हम इसका क्या कैलकुलेट करेंगे बेटा, यहाँ कैपिटल कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है जी। तो चलिए इसकी कैपिटल हमने कैलकुलेट कर लेनी है 99,000, ये तो है एक, ठीक है जी, प्लस 75,000 प्लस 48,000 प्लस 1,60,000 प्लस 50,000, ठीक है जी। यह है 4,32,000। फर्नीचर 50,000 का ना, 99,000 प्लस 75 प्लस 48 प्लस 160 प्लस 50, तो ये आ गया Seventy five, forty eight, one eighty. तो ये लैंड एंड बिल्डिंग वन एट्टी का, ये देखिए ये ऊपर अगर क्वेश्चन में आप देखो तो ये कितना था वन एट्टी का ना, तो ये वन एट्टी का आके ये बन जाएगा three four lakh fifty two thousand का, ठीक है जी। तो अब यहाँ से ये इसको माइनस कर देंगे जब हम फोर्टी फाइव थाउजेंड को, तो इसकी कैपिटल की बैलेंसिंग फिगर क्या आ जाएगी, बैलेंसिंग फिगर ये आ जाएगी चार लाख सात हज़ार रुपया, चार लाख सात हज़ार रुपया इसकी क्लोजिंग कैपिटल आ जाएगी। चार लाख बावन हज़ार लिख के इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। तो चलिए अब हमें इसका क्या निकालना है, statement of profit and loss बनाना है। तो इससे हम आपको मैं अगले स्टेप में बताता हूँ इसका प्रॉफिट एंड लॉस कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है जी। तो चलिए ये देखिए, अब इसके बाद हमें बनाना है statement of profit and loss. तो इसमें सबसे पहले हमें निकालना है इकतीस तीन सत्रह को, ठीक है जी। तो इसमें सबसे पहले मैं लिखूंगा क्लोजिंग कैपिटल। क्लोजिंग कैपिटल कितनी है हमारी, चार लाख सात हज़ार, ठीक है। ऐड ड्राइंग्स, ऐड ड्राइंग्स कितने की है, ड्राइंग्स देखो आठ हज़ार की है। ड्राइंग्स कितनी है, आठ हज़ार इंटू बारह, बारह आठ छियानवे हज़ार, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड के ड्राइंग्स को मेरे को ऐड बैक करना है। तो सात छः तेरह ज़ीरो पाँच, पाँच लाख तीन हज़ार आ गया। और लेस क्या करनी है इसमें, opening capital less opening capital. Opening capital कितनी है स्टूडेंट्स हमारे पास, हमारे पास जो ओपनिंग कैपिटल है वो गिवन है बिल्कुल पहली लाइन में देखिए साढ़े चार लाख की। तो साढ़े चार लाख पाँच लाख तीन हज़ार में से मैं माइनस कर दूंगा तो ये आ जाएगा तीन और तिरपन हज़ार, ठीक है जी। ये आ जाएगा आपका प्रॉफिट। तो ये क्या बच गया आपका प्रॉफिट फॉर द ईयर, ठीक है जी। आप इसको चाहो तो फॉर्मेट भी बना के इस तरीके से प्रेजेंट कर सकते हो, ये लीजिए, ठीक है जी, ओके। तो ये रहा हमारा प्रॉफिट फिफ्टी थ्री थाउजेंड। आप इसको अपनी बुक के आंसर के साथ मिला लीजिए, राइट जी। चलो ठीक है जी, अब अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है इसका बेटे, फिफ्थ क्वेश्चन एक्चुअली दो पार्ट्स में गिवन है, ठीक है जी। तो उसको मैं आपको कराता हूँ। सबसे पहले पार्ट एक देखें। पार्ट ए में वो कह रहा है from the following information calculate capital at the beginning of the, हाँ कैपिटल बिगिनिंग की कैपिटल निकालनी है। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास क्लोजिंग कैपिटल गिवन है, ड्राइंग्स गिवन है, दस हज़ार पर मंथ है, तो इसको मुझे बारह से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में करा था। Fresh capital, fresh capital introduce during the year है चार लाख और profit for the current year छः लाख साठ हज़ार। तो इसका अब हम सोल्यूशन करेंगे, ठीक है जी। ये सबसे पहले हम करेंगे इसका statement of profit and loss वाला ही फॉर्मेट हमारा बनेगा, ठीक है जी। तो यहाँ लिखेंगे पहले capital for at the end, या, या ये दूसरा नाम क्या है, क्लोजिंग कैपिटल, ठीक है। वो कितनी गिवन है बेटे एट द एंड, चौबीस लाख की, ठीक है जी। तो चौबीस लाख की ये कैपिटल हमारी आ गई। इसमें अब मेरे को क्या करना है, ऐड बैक ऐड कर देंगे ड्राइंग्स, ड्राइंग्स को ऐड कर देंगे तो उसका मतलब दस हज़ार इंटू बारह, तो ये आ जाएगा एक लाख बीस हज़ार। तो ये बन गया आपका पच्चीस लाख बीस हज़ार। अब इसमें से हमें क्या माइनस करना है, फ्रेश कैपिटल जिसको हम एडिशनल कैपिटल बोलते हैं, एडिशनल कैपिटल क्या करनी है, लेस कर देनी है। तो एडिशनल कैपिटल कितनी है हमारे पास यहाँ पे, चार लाख की, ये देखिए चार लाख की ना, तो ये चार लाख का हम इसमें से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो ये आ जाएगा इक्कीस लाख बीस हज़ार। कितना आ जाएगा, इक्कीस लाख बीस हज़ार। और अब इसमें हम क्या माइनस करेंगे, less profit for the year. Profit कितना हुआ था, वो हुआ है छः लाख साठ हज़ार। तो छः लाख साठ हज़ार को हम क्या करेंगे, इसमें से माइनस कर देंगे, तो इक्कीस लाख बीस हज़ार, इक्कीस लाख बीस हज़ार माइनस छः लाख साठ हज़ार, तो ये आ जाएगा चौदह लाख साठ हज़ार। तो ये क्या बन गया, ओपनिंग कैपिटल छः लाख चौदह लाख साठ हज़ार। ठीक है जी, ओके स्टूडेंट्स, ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन का ए पार्ट। चलिए, ये तो था ओपनिंग कैपिटल निकालने का तरीका, बट बेटा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल पिछले वाला ही फॉर्मेट है, statement of profit and loss वाला ही फॉर्मेट है। हमने क्या किया कि यहाँ पे हम पहले क्या करते थे, ओपनिंग कैपिटल माइनस करते थे तो प्रॉफिट आ जाता था। इस क्वेश्चन में हमारे पास प्रॉफिट ऑलरेडी गिवन है तो वो माइनस कर दो, तो बैलेंसिंग फिगर हमारे पास ओपनिंग कैपिटल की आ जाएगी। ओके जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अभी फिफ्थ क्वेश्चन का B part. So calculate capital, calculate closing capital. यहाँ क्लोजिंग कैपिटल निकालनी है। ओपनिंग कैपिटल कितनी है, नब्बे हज़ार। प्रॉफिट कितना है, पच्चीस हज़ार। ड्राइंग्स कितनी है, सत्रह हज़ार। During the year proprietor sold ornament of his wife for forty thousand and invested in the business, same in the business. तो ये तो एडिशनल कैपिटल हो गया फोर्टी थाउजेंड। तो ये तो बहुत सिंपल है। इस क्वेश्चन को तो हमें बिल्कुल वैसे ही कराएँगे जैसे trading and profit and loss account में बैलेंस शीट बनाते समय हम क्या करते थे, कैपिटल के साथ करते थे ना। तो यहाँ पे अब मैं क्या लिखूंगा, ओपनिंग कैपिटल। ओपनिंग कैपिटल कितने की है बेटे, नब्बे हज़ार की। ठीक है जी, उसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे, प्रॉफिट कर दो ऐड। साइमल्टेनियसली जो जो चीज़ें आती जा रही हैं हम करते जा रहे हैं। तो ये आ गया एक लाख पंद्रह हज़ार, एक लाख पंद्रह हज़ार लेस क्या है, ड्राइंग्स। ड्राइंग्स कितने की है, सत्रह हज़ार की। तो एक लाख पंद्रह हज़ार में से सत्रह हज़ार माइनस कर दिया, ये आ गया नाइन्टी एट थाउजेंड। ठीक है, और ऐड क्या किया हमने, एडिशनल कैपिटल। एडिशनल कैपिटल कितनी है, एडिशनल कैपिटल हमें क्या करनी है, इसमें ऐड कर देनी है। तो वो कितना आ जाएगा, एक लाख थर्टी एट थाउजेंड। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, क्लोजिंग कैपिटल। ठीक है जी, हमें क्या फाइंड करना था, क्लोजिंग कैपिटल। तो ओपनिंग कैपिटल में प्रॉफिट ऐड बैक कर दिया, सॉरी ऐड कर दिया हमने, ड्राइंग लेस कर दी, एडिशनल कैपिटल ऐड कर ली, और एक कैपिटल की क्लोजिंग फिगर हमें मिल गई एक लाख अट्ठतीस हज़ार, थर्टी एट थाउजेंड। तो ये चाहो तो आप अपने आंसर के बुक में जो आंसर है उसके साथ मिला लीजिए, ठीक है जी। मैं ये जो बात बोल रहा हूँ ना कि आंसर मिला लीजिए, आंसर मिला लीजिए बेटा, वो इसलिए कई बार हो सकता है कि आपके पास कोई अगला पिछला एडिशन होता है, कोई आगे, अ, लेटेस्ट एडिशन है, किसी के पास कोई पुराना एडिशन है, तो मैंने तो क्वेश्चन कर दिया, आप एक बार अपनी बुक में मिला लीजिए कि आपकी बुक में ये फाइव पॉइंट बी है ना, कोई और आ, एक क्वेश्चन आगे या पीछे हो सकता है, बाकी इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। Most of the time same question ही होते हैं, राइट जी। तो ये आ गया एक लाख थर्टी एट थाउजेंड। चलिए जी, अब हम बात करते हैं सिक्स क्वेश्चन की। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, बाकी क्वेश्चन मैं अगली वीडियोस में कराऊंगा। तो सिक्स क्वेश्चन को अंडरस्टैंड कीजिए। Suchitra started a business on first April दो हज़ार तेरह with the capital of rupees पचास हज़ार। On thirty first March her total assets were साठ लाख एंड द क्रेडिटर्स वर तीन लाख। तो ये तो इसका ओपनिंग का हिसाब हो गया। चलो, she withdrew drawings for the year personal कितना, पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए दस हज़ार पर मंथ अप टू तीस जून एंड देयर आफ्टर पंद्रह हज़ार फॉर रिमेनिंग पीरियड। चलो ये भी इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये भी देखते हैं क्या करना है। During the year she sold personal investment आठ लाख पाँच परसेंट लॉस पे, introduced as additional business. You are required to prepare statement, ठीक है, फॉर द ईयर एंडिंग इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास क्या गिवन है, she withdrew during the year for personal expenses इतना, तो हमें स्टेटमेंट ऑफ अफेयर पहले बनाना है। हमें क्या बनाना है पहले, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर क्लोजिंग। ये आ जाएगा स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स ऑन इकतीस तीन चौदह, ठीक है जी। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये देखिए ये बैलेंस शीट वाला फॉर्मेट हमें बनाना है यहाँ पे, ठीक है जी। यहाँ आ जाएगी लायबिलिटीज़, यहाँ आ जाएगा रुपीज़, यहाँ आ जाएगा एसेट्स, यहाँ आ जाएगा रुपीज़। तो सबसे पहले क्या आएगा, टोटल एसेट्स कितने हमारे पास, एसेट्स की फिगर है हमारे पास साठ लाख की, ठीक है जी, साठ लाख की एसेट्स आ गई। और इसके बाद क्या है, क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स कितने हैं, तीन लाख के, क्रेडिटर्स कितने हैं, तीन लाख के। She withdrew during the year for the year, पर हम पहले इसकी कैपिटल निकाल लेते हैं ना, तो ये कैपिटल आ गई हमारे पास, कैपिटल बैलेंसिंग फिगर आ जाएगी। और ये कौन सी कैपिटल है, क्लोजिंग कैपिटल। तो ये तो नेचुरली फिफ्टी सेवन लाख ही रहेगा, मतलब वही कैलकुलेट आया ना, साठ में से तीन चला गया तो फिफ्टी सेवन लाख आ गया।
57 लाख का आ गया। ओके जी, तो अब हमें क्या बनाना है, statement of profit and loss account, statement of profit and loss account, ठीक है जी, फॉर द ईयर एंडिंग 31/3/14। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, ये लाइन लगा ली मैंने ऐसे, ठीक है जी, ये लो। तो यहाँ पे आएगा आपका पहले क्लोजिंग कैपिटल, क्या आएगा पहले, क्लोजिंग कैपिटल। क्लोजिंग कैपिटल कितना स्टूडेंट्स, हमारे पास तो 57,000 है, चलो fifty seven thousand, sorry fifty seven lakh है, आई एम सॉरी। और इसमें क्या करेंगे, ड्राइंग्स, ड्राइंग्स। अब ड्राइंग्स का इंटरेस्टिंग केस है, 10,000 जो ड्राइंग है उसने ली है 30 जून तक, तो पहले 3 महीने की हुई है ना, तो 10,000 इंटू 3, और उसके बाद उसने कितने, अ, पैसे लिए हैं, 15,000। कितने पैसे लिए हैं उसने बेटा, 15,000 फॉर द रिमेनिंग पीरियड, तो रिमेनिंग पीरियड तो 9 मंथ रहा, तो 15,000 इंटू 9, तो ये आ जाएगा 30,000, ये आ जाएगा 1,35,000 फॉर 1,65,000, ये आ जाएगा 58,65,000, ये आ जाएगा 58,65,000। ओके जी, और लेस क्या आ जाएगा, एडिशनल कैपिटल। एडिशनल कैपिटल कैसे निकालेंगे, ये देखिए उसने क्या लगाया था बेटे, 8 लाख लगाया, उसका 5% उसको लॉस में सेल करके पर्सनल एसेट्स थी उसकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो बेच के 8 लाख की पर्सनल इन्वेस्टमेंट थी उसमें से 5 लाख लॉस लिया उसने, तो हम 8 लाख में से 5% उसका लेस कर देंगे, लेस 5% ऑफ 8 लाख, वो माइनस करने के बाद वो आपकी एडिशनल कैपिटल आ जाएगी। और अस्सी आठ लाख का 5% कितना होता है, 40,000, तो इसका मतलब 8 लाख में से 40,000 माइनस कर दो तो आ जाएगा 7,60,000, सात लाख ये छत। यहाँ पे मेरे से थोड़ी सी क्वेश्चन में मिस्टेक होगी लिखने में, ये 80,000 है सिर्फ, ये कितना है, अगर आप अपनी बुक में भी देखो तो ये 80,000 की फिगर है, तो यहाँ भी ये 80,000 ही आएगा, 80,000 और 80,000 का 5% कितना आ गया, 4,000, 4,000 करके तो ये 76,000 आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, 76,000। ठीक है जी, वो क्वेश्चन में थोड़ा सा लिखने में गलती गड़बड़ होगी, अदरवाइज क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। 76,000, तो ये 58,65,000 में से 76,000 माइनस करने पे ये आएगा 57,89,000। और अब इसमें से क्या करेंगे, लेस क्या कर देंगे, ओपनिंग कैपिटल पचास लाख, तो ये आ जाएगा पचास लाख, seven lakh eighty nine thousand. तो ये क्या आ गया आपका प्रॉफिट फॉर द ईयर। ठीक है जी, चलिए तो यहाँ से हम बात करते हैं स्टेटमेंट ऑफ अफेयर ऑन इकतीस तीन दो हज़ार चौदह, एसेट्स छः लाख, क्रेडिटर्स हमारे ये आ गए, ये कैपिटल कैलकुलेट होगी फिफ्टी सेवन लाख की। उसके बाद fifty seven lakh thousand, fifty lakh, fifty seven lakh में हमने ये ड्राइंग्स कैलकुलेट कर ली, तीस, टेन थाउजेंड की तीन महीने की और फिफ्टीन थाउजेंड की नाइन मंथ्स की ड्राइंग बन गई one lakh sixty five thousand, और ये इसमें ड्राइंग क्लोजिंग कैपिटल में ऐड करके ये एडिशनल कैपिटल निकाल लिया। स्टूडेंट्स यहाँ से थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था क्योंकि क्वेश्चन में ही मैंने यहाँ गड़बड़ कर दी थी। एटी थाउजेंड आई है, आठ लाख नहीं आई है, एटी थाउजेंड है। एटी थाउजेंड का फाइव परसेंट लेस करके चार हज़ार लेस करके सेवेंटी सिक्स की वो एडिशनल कैपिटल आई थी, तो उसको लेस करके fifty seven lakh eighty nine thousand हो गया और उसमें से लेस ओपनिंग कैपिटल कर दी पचास लाख की, तो प्रॉफिट कितना बच गया सेवन लाख एटी नाइन थाउजेंड। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था ये सिक्स क्वेश्चन तक का आपके इसी बुक के क्वेश्चन, dk goel की बुक के क्वेश्चन। बाकी क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में कराऊंगा। ओके जी, डन।